असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब और उमीद करते हूं आप सब अच्छे होंगे और आज मैं अफ़तार में बना रही हूं कोफते क्योंकि आज भौदे रो गया है तो फटा फट से बनाते हैं कोफते बहुत एजी सी रेसिपी है और बहुत जटपट बनेगी तो चलिए बनात बहुत जल्दी लाल हो जाता है तो सबसे पहले मैंने एक मिक्सर का जार लिया है और अब मैं इसमें मिंस्ट मीट जो है वो डालूँगी मैंने या पे मतन लिया है और उसको अच्छे से दो लिया है और मिक्सर में डालने का की वज़ा यह है कि यह अच्छे से बारीक पीज और जो भी इंग्रीडियन हम हम एच्छी तरीके से इसमें मिक्स होँ जाएं आज और अब जो मैंने प्याज लाल की थी, मैं वो डालूँगी और साथ ही मैं अधर कलेसन का पेज नालूँगी, और धनिया पावडर डालूँगी और अब इसमें हम शामिल कर देंगे लाल मिर्च मैंने यहापे कशends एक मिर्च यूज किया आप नॉर्मिल मिर्च भी यूज कर सकते हैं साथ ही डाल देंगे इसमें गरम मसाला और अब इसमें मैं डालूँँगी बेसन हमने बेसन को अच्छे से रोस्ट कर लेना है बेसन जो है वो बाइंडिंग के कामा आता है और अगर आप रोस्ट कर लेंगे तो वो उसका कच्चापन जो है वो चला जाता है तो बेसन डालने के बाद अब लास में मैं इसमें डालूंगी नमक और थोड़ा ध्यान रख क्योंकि ग्रेवी में भी आप नमक डालेंगे और इन सारे इंग्रीडियन्स को अब मिक्सर में में डाल कर पीस दूँगी अब यह जो मिंस्ट मीट है वो अच्छी तरीके से पिस गया है और मैंने इसमें डाल दिया है धनिया और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं मैंने नहीं डाला आप चाहो तो डाल सकते हो अब हातों की हेल्प से हम इसको अच्छी तरीके से बाइंड कर देंगे और ये देखिए ये बहुत अची तरीके से बाइंड हो गया है और अब हम बनाएंगे कोफ़ते बॉल कोफ़ते बॉल बनाने के लिए हाथ में आप थोड़ा सा ओयल लगाए और इस तरीके से गोल गोल गुमा गुमा कर आप कोफ़ते बना सकते हैं ये मेरे कोफ़ते बॉल रडी हो गए है, अब फ़र फ़र ग्रेवी की प्रिपरेशन करते हैं। अगर आपके पाउडर नहीं है तो आप कोकोनेट को चुट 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 पीसे में काट कर डाल सकते हो। और इसको अच्छी तरीके से हम रोस्ट करेंगे। जब तक ये नारियल जो है हलका सा अपना ओयल जो है वो ना छोड़ दे तब तक आप उसको अच्छी से रोस्ट करते रहो। अब मिक्सर में हम ये बदाम नारियल डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे वो अनियन जो हमने लाल किया था और इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट बनाना है हमें। नेक्स टेप ये है कि हम एक बाउल लेंगे और बाउल में लेंगे दही मैंने यहां पे दो बड़े चमच दही लिया है अगर आप मीट या मिन्स मीट जादा लेते हो तो आप दही कौंटिटी बढ़ा लेना और अब इसमें में शामिल कर दूंगी जो पेस्ट हमने भी प् वो पेस्ट हम इसमें डालेंगे और इस सम को अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें हम जो है वो डालेंगे अद्रक लेस्ट का पेस्ट यहां पे मैंने 2 से 1.5 टी स्पून डाला है और साथ ही मैं डालूंगी इसमें जो है हल्दी पाउडर और उसके बाद मैंने डाला है इसमें कश्मीरे मिर्च और कश्मीरे मिर्च डालते ही बहुत अच्छा सा कलर आ जाता है ग्रेवी बहुत अच्छा कलर आता ग्रेवी का और अब यहां पे मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा जीरा पाउडर और लासमे मैं डालूंगी इसमें गरम मसाला तो इसमें थोड़ा स prayer, हमने गरम मसाला अड़ कर दिया है अब इन सब को जो है, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यह है हमारी ग्रेवी मिक्स का फाइनल लुक और बहुत ही अच्छा सा कलर आया है अब इसको जो है हम अच्छी से कुक करेंगे तो कुक करने के लिए मैंने यहां पे कढ़ाई पे तेल गरम कर दिया है और तेल गरम होते ही मैंने इसमें शामिल कर दिये हैं दो तेज पते और एक डालचीनी का स्टिक और डालचीनी डालते ही एक बहुत अच्छी सी खुश्बु आती है मसाले में बहुत अच्छी सी स्मेल आती है तेज पते की बहुत च्छी स्मेल आती है और अब जो है अब इसमें मैं डालूँगी जो हमारा ग्रेविय मिक्स है वो ग्रेविय मिक्स डालते ही मैंने उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया था और इसको मैं तेज आँच में थोड़ी देर भूनूँगी और उसके बाद मीडियम फ्लेम करके मैं इसको 10 से 15 मिनिट तक कुक करूँगी और 10 से 15 मिनिट हो गया है और ये मेरा जो मसाला है वो बहुत अच्छी तरीके से भुन गया है और कंसिस्टेंसी मुझे थोड़ी से थिक लग रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करिया है आप कंसिस्टेंसी अपने चॉइस के हिसाब से रख सकते हो और अब ये मेरा मसाला बिल्कुल रेड़ी है कि मैं इसमें कोफते जो है वो शामिल कर दूँ और मैंने यहां पे सारे कोफते बॉल्ल अड़ कर दिये हैं और इसको मैं थोड़ी दे तेज फ्लेम में पकाऊंगी दो से तीन मिनिट और उसके बाद मैं फ्लेम को सिम कर दूँगी और इसको कुक करूँगी दस से पंदरा मिनिट तक कोफते बी रड़ी हैं इसमें मैंने डाल दिये हरी धन्या और हरी मिर्च और यह डालने के बाद सिम में बस दो मिनिट के लिए और हम इसको cook करेंगे और उसके बाद हमारा कोफता completely ready हो जाएगा और ये देखिए मैंने यहाप पर dish out कर दिया ये कोफते हमारे इच्छी तरीके से बन गए है रेडी हो गए है और इसको हम खाएंगे अफगानी नान के साथ तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी अगर अच झाल